नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र आप सभी साथियों का GK CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। साथियों, मैं आशा करता हूं कि आप और आपका परिवार स्वस्थ और सकुशल होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। बात करते हैं आज के सेशन की, और इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं सामान्य हिंदी के बारे में। और जैसा आप लोग जानते हैं कि मैंने आपसे कहा था कि हम लोग UP B.Ed entrance exam के लिए, बल्कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए सामान्य हिंदी को टॉपिक वाइज कवर करने का प्रयास करेंगे। और इसी के संदर्भ में हम लोगों ने तीन क्लास आपकी करा दिया है मैंने, जिसमें आपके हिंदी के विकास से संबंधित हम लोग जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते थे उनको मैंने करा दिया है। आज की इस क्लास में हम लोग वर्णमाला से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जो आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये क्लास आप सभी साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस क्लास को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें तथा ऑल पर क्लिक कर दें, और ताकि न्यू और लेटेस्ट अपडेट आपको मिलता रहे। आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्लास का अगर आपको पसंद आती है लाइक कर दीजिए, अपने सभी दो, दोस्तों सभी मित्रों में शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये क्लास आपको कैसा लगा। तो चलिए आज की सेशन की शुरुआत करते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि हम लोग वर्णमाला से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। तो पहला प्रश्न आपके सामने है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है। वर्ण वर्णमाला के दो भाग होते हैं, या वर्णमाला को आप कह सकते हैं कि दो भागों में विभाजित किया गया है। एक आपका स्वर होता है और एक आपका व्यंजन होता है। एक आपका स्वर होता है और एक आपका व्यंजन होता है। स्वर के बारे में बात करें तो स्वर वे ध्वनियाँ होती हैं जिनका उच्चारण करते समय किसी अन्य वर्ण या अन्य ध्वनियों की सहायता नहीं ली जाती है। या आप कह सकते हैं कि स्वर वे ध्वनि है जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है, जिनको बोलने के लिए किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं होती है, उसे हम लोग स्वर कहते हैं। व्यंजन की बात करें तो व्यंजन वे ध्वनियाँ होती हैं या वे वर्ण होते हैं जिनका उच्चारण करते समय स्वर की सहायता ली जाती है। तो प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि हिंदी वर्णमाला में स्वरों की कुल संख्या कितनी है। ए है दस, बी है ग्यारह, सी है बारह और डी है तेरह। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्यारह। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की जो कुल संख्या है वो है आपकी ग्यारह। मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सी स्वर हैं ताकि आप लोग याद रखेंगे। ए, आ, ई ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये आपके ग्यारह स्वर हैं और इन्हीं स्वरों की सहायता से व्यंजन का उच्चारण होता है। तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या ग्यारह है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है? अभी मैंने आपको बताया था, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्वर नहीं है। ठीक है, तो ए ऐ, बी उ, सी ए और डी इया। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इया। ये जो है आपका ये व्यंजन है, स्वर नहीं है, क्योंकि स्वर का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। तो इया आपका क्या है? व्यंजन है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तीन की। प्रश्न नंबर तीन कह रहा है हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? ए है बत्तीस, बी है चौंतीस, सी है तैंतीस, डी है छत्तीस। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी तैंतीस। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या जो है वो तैंतीस है। इसमें आपके क से लेकर इसमें आपके क से लेकर प तक आपके पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं और या, र, ल, व ये आपके अंतःस्थ व्यंजन होते हैं, उनकी संख्या चार होती है। इसके अलावा आपके ऊष्म व्यंजन होते हैं श, श, स और है, इनकी भी संख्या चार होती है। तो पच्चीस चार उनतीस, उनतीस चार तैंतीस, तो आपके हिंदी वर्णमाला में कुल व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है। ठीक है, याद आ गया आपको, समझ में आ गया। हाँ, इसके अलावा संयुक्त व्यंजन भी होते हैं, तो वो संयुक्त व्यंजन आपके दो व्यंजनों की सहायता से मिलकर बनते हैं, इसलिए उन्हें संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। ठीक है, मूल रूप से आपके तैंतीस ही व्यंजन होते हैं। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर चार की। प्रश्न नंबर चार कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन ट वर्ग नहीं है? आपको बताना है इनमें से कौन ट वर्ग नहीं है। ट वर्ग के बारे में आप जानते होंगे, हमने पढ़ा भी है। ट, ठ, ड, ढ और ण, ये आपका जो है ये ट वर्ग होता है, ट ठ ड ढ ण, है ना, ट ठ ड ढ ण, ये आपका ट वर्ग होता है। तो देखिए इनमें से कौन कौन यहाँ पे है, ठ है, ढ है, अण है, ठीक है, घ नहीं है, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा, यानी option number D is right answer. घ जो है ये ट वर्ग नहीं है बल्कि ये क वर्ग का है। आ गई बात समझ में। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर पाँच की। छह वर्ण किसके योग से बना है? छह वर्ण जो है ये किसके योग से बना है? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि संयुक्त व्यंजन भी होते हैं। संयुक्त का अर्थ होता है जुड़ा हुआ, यानी जब दो अलग-अलग व्यंजन आपस में जुड़े होते हैं तो उन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं, ठीक है। और संयुक्त व्यंजन में जो पहला वर्ण होता है वो आधा होता है और उसके बाद वाला जो वर्ण होता है वो पूरा व्यंजन होता है। इस प्रकार के जो व्यंजन बनता है उसे हम लोग संयुक्त व्यंजन कहते हैं। तो आपसे पूछा है कि छह वर्ण किसके योग से बना है। संयुक्त व्यंजन की संख्या चार होती है, छ, त्र, ज्ञ और एक और होता है आपका श्रय, ठीक है। आपसे पूछा गया है कि छह वर्ण किसके योग से बना है, क धन श या क धन च या के धन छ या के धन श। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क, क धन श से मिलकर बना है आपका छह, ठीक है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए। बात करते हैं प्रश्न नंबर छः, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं, आपसे पूछा जा रहा है। ए है अनुस्वार कहते हैं, बी है आयोग वाह कहते हैं, सी है अंतस्थ कहते हैं, डी है आकारांत कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा बताइए। देखिए अनुस्वार जो होता है ये आपके अंग अह होते हैं, ये आपके अनुस्वार होते हैं, अंग अह, ठीक है, होते हैं। इनको आयोगवाह भी कहते हैं। और अंतस्थ जो व्यंजन होता है आपका, आपको पता है कि अंतस्थ व्यंजन आपके क्या होते हैं, या, र, ल और व, ठीक है। और अनुस्वार या आयोगवाह मैंने आपको बता दिया, अंग और अ है, ठीक है। तो बचा कौन सा आपका डी, सही जवाब हो जाएगा आकारांत। जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें आकारांत शब्द कहते हैं। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सात की। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? इनमें से आपको बताना है कि कौन सा वर्ण जो है वो उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है। बताइए आप लोग। ए है त, बी है न, सी है द और डी है ट। तो कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? मतलब इनमें से कौन सा ऐसा वर्ण है जिसका उच्चारण जो है वो दंत से नहीं होता, मतलब दांत स्पर्श नहीं करती है, दांतों उसका उच्चारण स्थान दांत नहीं। बताइए बताइए। तो तो इसके लिए एक सूत्र होता है, वो होता है लिरितुला, लिरितुला सनाम, लिरितुलय सनाम, लिरितुला सनाम दंत दांती, दंत दांती, यानी लिरिस, लिरी हो गया आपका और तू से हो गया तय वर्ग, और इसके अलावा आपका लय हो गया और आपका से हो गया। तो लिरी, लिरी है ना, लिरी तुल्या सनाम दंत है या दंती, लिरी हो गया, तय वर्ग हो गया और लय और से, ये सभी आपके दंत्य व्यंजन होते हैं। तो देखिए तय वर्ग आ गया, यानी तय तो आपका दंत्य है, जब लिरी आ जाएगा तो ये भी आपका दंत्य है, तय वर्ग आपका पूरा दंत्य व्यंजन है, लय और से भी आपके दंत्य व्यंजन है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तय है यानी ता वर्ग, न भी तय वर्ग के अंतर्गत आता है, द भी तय वर्ग के अंतर्गत आता है, तो आपका बचा केवल ट, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ट जो है ये उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है कि इनमें संयुक्त व्यंजन कौन सा है। संयुक्त व्यंजन की बारे में मैंने आपको बताया कि जब दो अलग-अलग व्यंजन जुड़कर एक नए व्यंजन का निर्माण करते हैं तो उसे हम लोग संयुक्त व्यंजन कहते हैं। तो देखिए इसमें ढ़, ज्ञ, ड और ढ, बताइए इनमें से कौन सा जो है संयुक्त व्यंजन है। तो देखिए इसमें से आपका जो ऑप्शन नंबर बी है ज्ञ, ये आपका राइट आंसर होगा। ज्ञ जो है ये आपका संयुक्त व्यंजन है, ठीक है, इसे आप लोग याद रख लीजिएगा। और ये आपका क्या है, संयुक्त व्यंजन है, जो कि आधा जय और इया से मिलकर बनता है, ठीक है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बात करते हैं प्रश्न नंबर नौ की, घ उच्चारण स्थान कौन सा होगा। घ का उच्चारण स्थान कौन सा होगा ये आपको बताना है, ठीक है। ए है मूर्धा, बी है कंठ है, सी है तालु और डी है दंत है। तो बताइए घ का उच्चारण स्थान क्या है। तो इसके लिए मैंने आपको एक सूत्र बताया था, अकुह, अकुह विसर्जनिया, विसर्जनिया नाम कंठ है, अकुह विसर्जनिया नाम कंठ है, है ना। यानी ए, ए के अलावा क वर्ग और क के अलावा आपका है और आ, ये जो हैं इनका उच्चारण स्थान कंठ होता है। तो घा जो आपका है ये क वर्ग का वर्ण है, तो इसका उच्चारण स्थान क्या हो जाएगा? कंठ है, यानी सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कंठ है। घ का उच्चारण स्थान कौन सा होगा? कंठ है होगा, है ना। देखिए अकुह विसर्जनिया नाम कंठ है, ई चू या सनाम तालु है, और री ट्रू सनाम मूर्धा है, और लिरितुल्या सनाम दंत है। ठीक है, तो मूर्धा जो होता है ये आपका री होता है, ट वर्ग होता है, र होता है और श होता है। तालु वर्ग की बात करें तो तालु जो होता है इसमें आपका ई ई आता है, च वर्ग आता है और या और श आता है। ठीक है, और दंत मैंने आपको बता ही दिया है कि दंत में आपके कौन से आएंगे? लिरी तुल्या शनाम दंत है, लिरी आएगा, तय वर्ग आएगा, ले और श आएगा। तो इस सही प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर दस की। आघोष वर्ण कौन सा है? ए ए बी जय सी है डी श। तो बताइए आघोष वर्ण कौन सा है? होता क्या है कि वर्णों के उच्चारण में जब बराबर वायु नहीं निकलती है, है ना, सभी वर्णों के उच्चारण में हमारे कंठ से या हमारे मुख से वायु जो है वो बराबर मात्रा में नहीं निकलती, किसी में कम निकलती है तो किसी में ज़्यादा निकलती है। ठीक है, ठीक उसी प्रकार से जब हमारे मुख से वायु निकलती है तो हमारी स्वर तंत्रिका क्या करती है? झंकृत करती है। तो घोष के अनुसार यानी झंकृत के अनुसार स्वर तंत्रियों के झंकृत के हिसाब से जो वर्ण होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका आघोष और एक आपका होता है साघोष। आघोष का मतलब होता है कि कम झंकृत करती हैं और साघोष का मतलब होता है कि ज़्यादा झंकृत करती हैं, है ना। जब स्वर स्वर तंत्रियाँ कम झंकृत करती हैं तो ऐसे वर्णों को हम लोग आघोष वर्ण कहते हैं और जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रियाँ अधिक झंकृत करती हैं उसे हम लोग साघोष वर्ण कहते हैं। ठीक है, तो आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा वर्ण जो है वो आघोष है। के से लेकर जो प तक आपका स्पर्श व्यंजन होता है, जो आपका क्या होता है, स्पर्श व्यंजन होता है, इसका जो पहला और दूसरा वर्ण होता है वो आघोष होता है, तीसरा चौथा आपका साघोष होता है। ठीक है, और जितने भी आपके ऊष्म व्यंजन है वो सभी आपके साघोष होते हैं, केवल है को छोड़कर, क्योंकि है आपका जो है ये शुद्ध काकलीय ध्वनि है, ठीक है। और जितने भी आपके अंतस्थ व्यंजन हैं वे सभी आपके क्या होते हैं, साघोष होते हैं, और सभी स्वर भी आपके साघोष होते हैं। तो इसमें आघोष वर्ण पूछा गया है। तो देखिए स्वर की बात किया हूं मैं, तो ये जितने भी स्वर होते हैं वो साघोष होते हैं, तो ऑप्शन ए तो हो ही नहीं सकता। जय की बात करें तो जय आपका जो है ये चय वर्ग का तीसरा वर्ण है, और तीस चय वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण जो होता है वो आपका साघोष होता है। जितने भी वर्ग हैं सभी वर्ग के तीसरा चौथा और पांचवा वर्ण आपका साघोष होता है, तो ऑप्शन बी भी नहीं हो सकता है। और हा की बात करें तो मैंने अभी आपको बताया कि हा जो है ये उष्म व्यंजन है, और उष्म व्यंजन का केवल है वर्ण जो है ये आपका साघोष होता है, क्योंकि ये आपका शुद्ध काकलीय ध्वनि है। ये आपका क्या है, शुद्ध काकलीय ध्वनि है। तो ये तीनों ऑप्शन तो नहीं है, तो बचा कौन सा आपका, ऑप्शन नंबर डी, और यही आपका सही जवाब होगा। तो ऑप्शन नंबर डी यानी से जो है आपका ये आघोष वर्ण है, और ये से जो आपका है ये उष्म व्यंजन है, और इसका उच्चारण स्थान क्या होता है, दंतय होता है, ठीक है। आई बात समझ में। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की। घ्या वर्ण किन वर्णों के सहयोग से बना है? जा धन इया, जय धन इया, या जा धन ध, या जय धन न्या। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जा धन इया। इससे मिलकर बना है ज्ञा वर्ण, और ज्ञा वर्ण आपका कौन सा व्यंजन है, संयुक्त व्यंजन है। बात करते हैं प्रश्न नंबर बारह की। हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? ए है क, बी है छ, सी है त्रय और डी है ज्ञ। तो बताइए कि हिंदी शब्दकोश में छह का जो क्रम है वो किस वर्ण के बाद आता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रकार के प्रश्न आपके परीक्षाओं में आजकल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बताइए हिंदी शब्दकोश में, ठीक। तो देखिए हिंदी शब्दकोश में सबसे पहले आपके स्वर आते हैं और स्वर की संख्या कितनी है, ग्यारह, ठीक है। उसके बाद में आपका जो आता है वो आता है क। कौन सा आता है, क आता है ना। अगर हम लोग बात करें कि आपके हिंदी शब्दकोश में जो छह का क्रम है वो किस वर्ण के बाद आता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क। क वर्ण के बाद में आपका छह आता है और छह के बाद में फिर आपके ख आता है, ठीक है, है ना।
आ गई बात समझ में। और इसको पहचानने का सबसे बढ़िया तरीका मैं आपको बता देता हूँ। जितने भी संयुक्त व्यंजन हैं, जितने भी संयुक्त व्यंजन हैं, संयुक्त व्यंजन की संख्या कितनी है? चार है। कौन कौन से? देखिए, छह हो गया, त्रय हो गया, ज्ञ हो गया और श्रय हो गया। ठीक है, आपका कौन सा व्यंजन है? संयुक्त व्यंजन है। तो इसका निर्माण होता है क धन स से मिलकर, तो शब्दकोश में ये क के बाद में आता है। इसी प्रकार मैं अगर बात करूं त्रय की, त्रय का निर्माण किसके द्वारा होता है? आधा तय और र से मिलकर। तो त्रय का जो शब्दकोश में स्थान होगा वो तय के बाद में त्रय का होगा। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं ज्ञा का, कि ज्ञा का निर्माण किससे होता है, तो ये होता है जा धन इया से मिलकर। तो ग का शब्दकोश में स्थान जो होगा वो जा के बाद में होगा। इसी प्रकार से मैं आपसे बात करूं अगर श्रय की, तो श्रय का निर्माण किससे होता है, तो इसका निर्माण होता है आधा स धन र से मिलकर। तो शब्दकोश में श्रय का जो स्थान होगा वो सा के बाद में होगा। आ गई बात समझ में? तो इस प्रकार से आप पहचान सकते हैं। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क के बाद में। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह की। श ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? श ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? मूल स्वर के अंदर, घोष वर्ण के अंदर, संयुक्त वर्ण के अंदर या तालव्य के अंदर? तो बताइए श ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त वर्ण के अंतर्गत आती है, क्योंकि श का जो निर्माण है वो का धन श से मिलकर बनता है और यह आपका संयुक्त वर्ण होता है। बात करते हैं प्रश्न नंबर चौदह की। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? कटनी नहीं यहाँ पे, कितनी है बताइए? हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? ए पचास है, बी इक्यावन है, सी बावन है, डी तिरपन है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बावन। हिंदी वर्णमाला में मूलतः वर्णों की संख्या जो है वो आपकी बावन वर्ण है। ठीक है, समझ में आई बात? अच्छा, अगर आपको ये तो हो गया आपके लिखने के आधार पे, अगर उच्चारण के आधार पे पूछे तो सही जवाब हो जाएगा पैंतालीस। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की। का ग ज फ ध्वनियाँ किसकी है? ए संस्कृत की है, बी अरबी या फारसी की है, सी है अंग्रेजी की है या डी दक्षिणी भाषा की है। तो क ग ज फ ध्वनियाँ किसकी है? सही जवाब हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी अरबी और फारसी की है। देखिए इसके यहाँ पे जो होगा थोड़ा सा ऐसे बिंदु लगा होगा, क्योंकि एक सेकंड में आपको बता देता हूँ। हाँ देखिए, यहाँ पे इसके इस प्रकार से एक बिंदु लगा होगा, कंप्यूटर में उस तरह का फॉन्ट नहीं होता है। तो ये आपका इस प्रकार का है, क, और ये आपका है ग, और जी आपका ज, और ये आपका फ, क ग ज फ। और ये किस प्रकार की ध्वनियाँ हैं? तो ये आपकी हैं फारसी और अरबी प्रकार की ध्वनियाँ हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सोलह की। कौन सा अमानक वर्ण है? अमानक वर्ण कौन, अमानक वर्ण कौन सा है ये बताइए। अमानक वर्ण का मतलब क्या होता है? वे वर्ण जो वर्तमान मापदंड पे आधारित नहीं होते हैं उसे हम लोग अमानक वर्ण कहते हैं। वे वर्ण जो वर्तमान के, वर्तमान का मतलब वर्णों को जिस प्रकार से लिया गया है, जिस प्रकार से व्यवस्थित किया गया है, अगर वे उस प्रकार से नहीं है तो उसे हम लोग अमानक वर्ण कहते हैं। अर्थात वे वर्ण जो वर्तमान के मानक पर सही नहीं है उसे अमानक वर्ण कहते हैं। ठीक है, मानक का मतलब होता है पैमाना, यानी जिस आधार पे वर्णों को व्यवस्थित किया गया है। ठीक है, तो बताइए कौन कौन से वर्ण आपके इनमें से जो हैं वो अमानक वर्ण है। तो एक सेकंड, मैं इसमें थोड़ा सा आपका प्रश्न जो है ये भय वाला जो है इसके यहाँ पे बिंदु लगा हुआ है, क्योंकि कंप्यूटर में सब फॉन्ट होता नहीं है। ठीक है, तो बताइएगा आप लोग। ठीक, हम्म, बताइए। तो ए है ख और बी है आपका ध, सी है भ और डी है मैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भय। देखिए अमानक वर्ण आपका जो है ये भय है। ठीक है, क्योंकि देखिए आपने पुरानी किताब देखा होगा, वहाँ पे भय को जानते हैं आप कैसे लिखा जाता था? भय को वहाँ पे इस प्रकार से लिखा जाता था। तो ये आपका अमानक वर्ण है। ठीक है, और आपने देखा होगा ल को इस प्रकार से लिखा जाता था और झ जो होता था ये इस प्रकार से लिखा जाता था। ठीक है, ए को वहाँ पे इस प्रकार से लिखा जाता था। ठीक, तो ये सभी आपके अमानक वर्ण हैं, है ना, जो वर्तमान मापदंड पर नहीं है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह की। और प्रश्न नंबर सत्रह के निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष वर्ण के बारे में मैंने आपको अभी बताया। ठीक है, घोष दो प्रकार का होता है, साघोष और आघोष, यानी जिनका उच्चारण करते समय स्वर तंत्री में क्या हो, कंपन हो, झंकृत हो। तो बताइए इनमें से कौन सा वर्ण जो है घोष है? ए ख, बी च, सी मैं, डी ठ। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मैं। मैं आपका क्या है? घोष वर्ण है। ठीक है, अच्छा, इस प्रश्न में कुछ गलती है, मैं उसको सही कर देता हूँ। यहाँ पे पूछा गया है साघोष वर्ण के बारे में, तो आप इसको सही कर लीजिएगा। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा साघोष वर्ण है। साघोष वर्ण के बारे में मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक वर्ग का क से लेकर प तक आपके वर्ग होते हैं, प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण आपका साघोष होता है। और जितने भी आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं जैसे या, र, ला और व, ये सभी आपके साघोष होते हैं। और उसमें व्यंजन का है वर्ण भी आपका साघोष होता है, क्योंकि ये शुद्ध काकलीय ध्वनि होता है। और जितने भी स्वर होते हैं वो सभी आपके क्या होते हैं, साघोष होते हैं। तो देखिए का, खा, का और ख, ये प्रत्येक वर्ग का ये दूसरा वर्ण है, तो ये तो हो नहीं सकता। चा पहला वर्ण है, ये भी नहीं हो सकता। ठ भी आपका नहीं हो सकता क्योंकि ये दूसरा वर्ग है, ट वर्ग का। सही जवाब आपका सी होगा, और यानी मैं, मैं जो है आपका सागोश वर्ण है, ठीक है, याद रहेगा आपको। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 18 की। निम्नांकित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं। नवीन विकसित ध्वनियों के बारे में बताना है, बताइए। ए है क ग, बी है उ ऊ, सी है ए औ और डी है स श। तो नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं इनमें से? सही जवाब हो जाएगा ए। क और ख जो है ये आपकी नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं, ठीक है। किस प्रकार की नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं? देखिए ये आपका जो होगा, एक सेकंड मैं यहाँ लिख देता हूँ, कंप्यूटर में ऐसा फॉन्ट नहीं है इसलिए आप कंफ्यूज हो रहे होंगे। ख आपका इस तरीके से लिखा मिलेगा और ग आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा। तो ये आपकी अरबी और फारसी की ध्वनियाँ हैं, इसलिए इसको नवीन विकसित ध्वनियाँ भी कहते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 19 की। स श है कौन से व्यंजन कहलाते हैं? सा श है कौन से व्यंजन कहलाते हैं? ए कहता है प्राकंपी, बी है स्पर्शी, सी है संघर्षी और डी है स्पर्श संघर्षी। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संघर्षी व्यंजन। स स स है, स श श और है, ये आपके संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। क्यों? इनको बोलते समय संघर्ष करना पड़ता है, है ना, उच्चारण स्थान में थोड़ा सा घर्षण होता है, इसलिए इसे हम लोग संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। और इसका एक और नाम है उष्म व्यंजन। क्यों? क्योंकि वे व्यंजन जिनके उच्चारण में जीवा उच्चारण स्थान के इतने नज़दीक होती है कि उच्चारित होकर निकलने वाली वायु जो होती है वो उच्चारण स्थान और जीवा के बीच से क्या करती है, घर्षण करती है, और जिससे क्या होता है, उष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए इसे हम लोग उष्म व्यंजन भी कहते हैं और इसे संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। तो option C is right answer. बात करते हैं प्रश्न नंबर 20 की।
हिन्दी वर्णमाला में आयोग वह वर्ण कौन से हैं? हिन्दी वर्णमाला में आयोग वह वर्ण कौन से हैं? आयोग वाह के बारे में किशोरी दास वाजपेयी ने बताया है कि वे वर्ण या हाँ वे वर्ण जो ना तो स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन होते हैं, अर्थात जो आप कह सकते हैं कि जिनका जोड़ वहन नहीं कर सकते हैं ना, आयोगवाह नहीं जोड़ वहन करने वाले, है ना। तो ऐसे वर्ण जो ना तो स्वर होते हैं ना ही व्यंजन होते हैं, उन्हें आयोगवाह कहते हैं। तो आपको बताना है कि हिन्दी वर्णमाला में कौन से वर्ण आपके आयोगवाह हैं। ए है ए आ, बी है ई ई, सी है उ उ, डी है अंग अ है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंग और अ है। अंग और अ जो है ये आपके आयोगवाह वर्ण है, ठीक है। ये ना स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन होते हैं। इसमें से अंक जो होता है इसे अनुस्वार कहा जाता है और अह को विसर्ग कहा जाता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 21 की। ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? ए है नासिक्य, बी है मूर्धन्य, सी है ओष्ठ्य और डी है कंठ तालव्य। तो बताइए ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं बताइए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कंठ तालव्य। ए ऐ वर्ण जो है ये कंठ तालव्य कहलाते हैं, क्योंकि इनका उच्चारण जो होता है वो कंठ और तालु से दोनों स्थानों से होता है, इसलिए इसे हम लोग कंठ तालव्य कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके कंठ तालव्य वर्ण कहलाते हैं। ए, ए, ऐ, ओ, आओ, है ना, ये सभी आपके कंठ तालव्य हैं, ठीक है। क्योंकि इनका जो निर्माण होता है वो मूल स्वरों के साथ में होता है और मूल स्वर आपके चार होते हैं, ऐ, ऐ, उ, री और ए, ये आपके मूल स्वर होते हैं, इन्हीं से इनका निर्माण होता है, ठीक है। जैसे आप समझ सकते हैं, मैं आपको बता दूं एक सेकंड, अ धन ई मिलकर क्या बना आपका, ए बना, है ना। तो ये आपका कंठ, ए का उच्चारण स्थान कंठ होता है और ई का उच्चारण स्थान तालु होता है। तो ए जो होगा इसका उच्चारण स्थान क्या होगा, कंठ धन तालव्य यानी कंठ तालव्य। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 22 की। निम्नलिखित में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? नासिक्य व्यंजन का मतलब होता है वे व्यंजन जिनका उच्चारण जो होता है वो नाक से होता है, है ना, उसे नासिक्य व्यंजन कहते हैं। ए है श, बी है इया, सी है ग और डी है ज। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इया। इया जो है इसका उच्चारण स्थान नाक से होता है, इसलिए हम लोग इसे नासिक्य व्यंजन भी कहते हैं, है ना।
क्योंकि इनका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? नाक से होता है। आगे बात समझ में कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न नंबर तेईस की। प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर तेईस कह रहा है कि निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? ए है ए आ, बी है क ग, सी है था धा और डी है फ ब। तो देखिए मैंने आपको बताया था कि मुख से वायु बाहर निकलने के आधार पे, मुख से वायु बाहर निकलने के आधार पे वर्णों को दो प्रकार से विभाजित किया गया है। एक होता है आपका अल्प प्राण और एक होता है महाप्राण। अल्प प्राण का मतलब होता है कि वायु कम बाहर निकले और महाप्राण का मतलब होता है कि वायु अधिक मात्रा में बाहर निकले। वायु का पर्यायवाची होता है प्राण, इसी वजह से इसे अल्प प्राण और महाप्राण कहा गया है। तो आपके 25 तो स्पर्श व्यंजन होते हैं जो क से लेकर प वर्ग तक होते हैं, ये 25 स्पर्श व्यंजन होते हैं। चार आपके अंतःस्थ व्यंजन होते हैं और चार ही आपके उष्म व्यंजन होते हैं। ठीक है, तो अब अब इन व्यंजनों को आपको अल्प प्राण और महाप्राण में विभाजन करना है। तो इसका सीधा सा यही फंडा है कि मान लीजिए कि अल्प प्राण और महाप्राण ये दो व्यक्ति हैं और ये दो व्यक्ति आपके सामने भोजन करने बैठे हैं और आपके सामने पांच थाली में पच्चीस पूड़ियाँ हैं और फिर एक थाली में चार पूड़ी है और एक थाली में चार पूड़ी है। तो आपको इसको विभाजन करना है, इसको देना है। तो आप क्या करेंगे, एक थाली उठाएंगे, उसमें से एक पूड़ी अल्प प्राण को देंगे और दूसरा पूड़ी महाप्राण को देंगे। फिर तीसरा पूड़ी आप अल्प प्राण को देंगे और चौथा पूड़ी महाप्राण को और फिर पांचवा पूड़ी अल्प प्राण को देंगे। इस प्रकार से आप पांच थालियों की पूड़ी को इस प्रकार से देंगे। तो देखिए आपने क वर्ग उठाया और क वर्ग से पहला वर्ण अल्प प्राण में डाला, दूसरा आपने महाप्राण में, तीसरा आपने अल्प प्राण में, चौथा आपने महाप्राण में और पांचवा फिर अल्प प्राण में। ठीक है, फिर आपको दूसरा थाली उठाना है यानी दूसरा वर्ग चय वर्ग का, उसको भी आपको ऐसे ही करना है, अल्प प्राण से शुरू करना है, महाप्राण तक जाना है। तो इस प्रकार से आप पच्चीसों स्पर्श व्यंजन को आप विभाजित कर सकते हैं, यानी क वर्ग से लेकर प वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण आपका अल्प प्राण होता है और दूसरा, चौथा महाप्राण होता है। उसके बाद में जितने भी आपके अंतस्थ व्यंजन है, अंतस्थ व्यंजन मतलब या रा ला वा, ये आपके अल्प प्राण होते हैं। और जितने भी उष्म व्यंजन है यानी से, से, से और है, ये आपके महाप्राण होते हैं। और सभी स्वर आपके अल्प प्राण होते हैं। ठीक, तो ये हो गया अल्प प्राण महाप्राण का विभाजन। तो आप देखिए ऑप्शन में आपको क्या दिया गया है, आपको पूछा गया कि इन निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं। तो देखिए बताइए आप इसमें से अल्प प्राण यानी पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण होना चाहिए। देखिए ए आ या बी के ग और सी थ ध और डी फ भ। तो इसमें देखिए आप क आपका जो है पहला है और ग आपका तीसरा है, ठीक है, तो ये मिल रहा है। बाकी देखिए थ ध ये, ये आपके दूसरा और चौथा है, फ भ आपका दूसरा और चौथा है, और अ आ ये तो आपका स्वर ही है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क और ग। क ग जो है ये अल्प प्राण है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अल्प प्राण महाप्राण में अंतर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। बात करते हैं प्रश्न नंबर 24 की। स्थान के आधार पर बताइए मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। स्थान के स्थान पर बताना है, स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। ए है ग घ, बी है जा झ, सी है ड ढ और डी है प फ। बताइए स्थान के आधार पे मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। तो मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं बताइए। मूर्धन्य व्यंजन जिनका उच्चारण स्थान जो है वो मूर्धा से होता है, ठीक है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ढ और ढ। ढ और ढ जो है ये आपके मूर्धन्य व्यंजन हैं। क्यों हैं? ये आपके मूर्धन्य व्यंजन है, ठीक है। आपने सूत्र पढ़ा होगा ऋतु सनाम मूर्धा, ऋतु सनाम, ऋतु सनाम मूर्धा। री और ट वर्ग, री और ट वर्ग और इसके अलावा र और स, ये सभी आपके क्या होते हैं? मूर्धन्य व्यंजन होते हैं। तो देखिए ट वर्ग का ड और ढ है तो ये कौन सा व्यंजन हो गया? मूर्धन्य व्यंजन। आगे बात करते हैं और आज की इस क्लास का जो आखिरी प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, निम्न में से कंठीय ध्वनियाँ कौन सी है बताइए, अर्थात जिनका उच्चारण स्थान कंठ होता है बताइए। ए है क ख, बी है या र, सी है च छ, च ज और डी है ट ण। तो बताइए निम्नलिखित में से किस ध्वनि का उच्चारण स्थान कंठ से होता है, अर्थात कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी है। तो मैंने आपको बताया था अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, अकुह विसर्जनीय नाम कंठ, यानी अ आ और क वर्ग, क वर्ग के अलावा आपका है, इनका उच्चारण स्थान कंठ से होता है। तो देखिए यहाँ पे क और ख, option number A is right answer. क वर्ग का क और ख ये दोनों आपके कंठ्य ध्वनियाँ हैं, ठीक है। आई बात समझ में? या आपका तालु से होता है, या का उच्चारण तालु से होता है और र का उच्चारण मूर्धा से होता है। चा और जय ये आपके तालु वर्ग के हैं, ट और अण ये आपके मूर्धा के हैं। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
तो साथियों, बहुत ही मज़ा आया आज की इस क्लास में। हम लोगों ने 25 महत्वपूर्ण प्रश्न वर्णमाला के डिस्कस किए और ये सभी प्रश्न आपके परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इन प्रश्नों को आप लोग बहुत अच्छे तरीके से देखिए, इनको समझने का प्रयास कीजिए और इन सभी प्रश्नों को आप लोग अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिए और इसे याद कीजिए। इन्हीं में से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आज की इस क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ में। और अभी तक मैं आपको वर्णमाला की दो क्लासें और कराऊंगा, यानी वर्णमाला में अभी हम लोग 25-25 और प्रश्न, यानी कुल मिला के 75 प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बहुत ही मज़ा आएगा, बस आप लोग चैनल के माध्यम से जुड़े रहिए, क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।